नमस्कार साथियों, स्वागत आपका हमारे YouTube channel library science education में। जैसा कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि हमारे चैनल पर आपको ऑल इंडिया में जितनी भी गवर्नमेंट संबंधी वैकेंसी निकाली जाती है उन सभी वैकेंसी को कवर किया जाता है। हाल ही में लाइब्रेरी संबंधित एक नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें आपको लाइब्रेरियन सहित विभिन्न पदों पर भर्ती दी गई है। इसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यह नोटिफिकेशन आपका केंद्रीय पेट्रो रसायन अभियांत्रिक एवं प्रौद्योगिकी संस्थान की ओर से 30 जनवरी 2024 को यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके लिए आपको आवेदन किस तरह से करना है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक जरूर देखें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको सहायक प्रोफेसर इंग्लिश और मैथ, इसके अलावा प्लास्टिक प्रौद्योगिकी में व्याख्यात की पोस्ट है। व्याख्यात के लिए इलेक्ट्रिकल एवं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर मशीन रखरखाव के लिए यहाँ पर अलग से आपको पोस्टें दी गई हैं। सहायक प्लेसमेंट सलाहकार के लिए यहाँ पर आपको एक पोस्ट दी गई है और सात नंबर पर आपको सहायक लाइब्रेरियन यानी कि असिस्टेंट लाइब्रेरियन की आपको पोस्ट दी गई है, जिसके लिए आपकी सैलरी बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको दी जाएगी। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी दो रखी गई है। इसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पर मेंशन किया गया है, जिसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट आवेदन कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो सभी पोस्टों के लिए यहाँ पर आपको अलग-अलग क्वालिफिकेशन मेंशन की गई है। अगर आप लाइब्रेरियन के अलावा किसी अन्य पद पर आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर हम लाइब्रेरी के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको असिस्टेंट लाइब्रेरियन यानी कि सहायक लाइब्रेरियन की पोस्ट दी गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी दो रहने वाली है, जिसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी तो आपकी जो फर्स्ट क्लास में आपने बैचलर डिग्री Library science में यानी कि बी एल एस आपने कर रखा है फर्स्ट क्लास में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। अगर हम सैलरी की बात करें तो आपकी सैलरी बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। आपकी जो मैक्सिमम एज है वो पैंसठ वर्ष रखी गई है, तो इसके लिए एज में आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पर आपको एज पैंसठ वर्ष तक दी गई है।
अगर हम बात करें तो यह वैकेंसी आपकी कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे निकाली गई है। इसे एक साल के लिए रखा जाएगा और इसे आगे बढ़ाकर तीन साल तक भी किया जा सकता है, यानी कि आपको तीन, यह जो आपकी जॉब है वो एक से तीन साल तक रह सकती है, इसे आगे नहीं बढ़ाया जाएगा क्योंकि यह आपकी जो पोस्ट है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे निकाली गई है। साथ ही दोस्तों आपका जो कार्यकाल पूरा होगा तो उसके बाद में यहाँ पर आपको कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे कार्य करने पर आपका जो सर्टिफिकेट है वो भी आपको यहाँ पर प्रदान किया जाएगा, ताकि आप अन्य किसी भी सरकारी संस्थान या प्राइवेट संस्थान में जो लाइब्रेरी संबंधी पोस्टें निकलती हैं उन पोस्टों में काफ़ी सारी ऐसी पोस्टें होती है जहाँ पर आपका एक्सपीरियंस मांगा जाता है, तो वहाँ पर यह आपका जो सर्टिफिकेट है वो काम आएगा। इसी के साथ दोस्तों अगर आप अदर पोस्टों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो सभी पोस्टों के लिए यहाँ से आप क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों वैकेंसी संबंधित कुछ जनरल इंट्रोडक्शन यहाँ पर आपको मेंशन किया गया, तो इसके बारे में यहाँ से आप डिटेल से चेक कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसके लिए आपका किसी भी तरह का कोई भी एग्जाम नहीं रखा गया है। अगर आपके जो आवेदन है वो ज़्यादा हो जाते हैं तो इसके लिए आपका एग्जाम भी लिया जा सकता है या इंटरव्यू भी लिया जा, जा सकता है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इस नोटिफिकेशन में ऐसी कोई भी जानकारी हमें नहीं दी गई है, यानी कि आपके क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और शॉर्ट लिस्ट किए गए विद्यार्थियों को मेल द्वारा सूचित कर दिया जाएगा। तो जो विद्यार्थी यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं वह अपनी मेल आईडी और मोबाइल नंबर को ध्यानपूर्वक भरें ताकि शॉर्ट लिस्ट किए गए कैंडिडेट को आसानी से उनकी जो इन्फॉर्मेशन है आपको मेल द्वारा दी जा सके। इसी के साथ दोस्तों अगर हम एज की बात करें तो सभी पोस्टों के लिए आपकी जो एज है वो पैंसठ वर्ष रखी गई है। तो जो विद्यार्थी यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं वह पैंसठ वर्ष तक के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपके ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं उनके बारे में यहाँ पर आपको बताया गया, जैसे कि आपकी आवेदन करते हुए दसवीं की मार्कशीट ज़रूरी है और आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं उस पोस्ट के लिए आपकी क्वालिफिकेशन जो मांगी है उससे संबंधित आपकी जो क्वालिफिकेशन होगी उसकी फ़ोटोकॉपी, और अगर आप एम्प्लॉय रह चुके हैं तो उसकी जो सैलरी और आपके जो एम्प्लॉय रहने की जो आपको वहाँ पर लिखने के बाद जो टेस्टेड की हुई कॉपीज़ है वो यहाँ पर आपको आवेदन करते वक्त साथ में लगानी होगी। और इसके लिए अगर आपने जो कंप्यूटर का अच्छा नॉलेज है वह कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, या दोस्तों आपको किसी भी तरह का कोई भी एक्सपीरियंस है तो वह कैंडिडेट भी यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के साथ आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको आवेदन किस तरह से करना होगा, तो आवेदन आपको ऑफलाइन करना होगा और ऑफलाइन आवेदन करने के जो लास्ट डेट है वो है एक मार्च 2024। तो एक मार्च 2024 से पहले पहले इनके दिए हुए पते पर जो आवेदन पत्र है वो भरने के बाद आपको स्पीड पोस्ट करवाना होगा, जिसकी अंतिम तिथि एक मार्च 2024 अगर दोस्तों आपको इनका जो फॉर्म है वो डाउनलोड करना है तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ मिल जाएगा। आपको एक बार फिर बता दें दोस्तों कि यह नोटिफिकेशन आपका central institute of petrochemical engineer technology CIPET द्वारा 30 जनवरी 2024 को जारी किया गया था, जिसमें आपको लाइब्रेरियन सहित विभिन्न पद दिए गए हैं। वैकेंसी संबंधित किसी भी तरह को क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको नोटिस का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।